चैनल को सब्सक्राइब करें आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल मुबारक स्नेक्सेवर में दोस्तो आने वाले हर एक वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और घंडे को भी हिला दें ताकि मैं जो भी वीडियो डालू उसका नोटिफिकेशन आपको फ्री में मि दोस्तो आतंकवाद मानों का सबसे बड़ा दुसमन है इसलिए दोस्तो सिच्छा से जुड़िये सिच्छा का मुख धारा से जुड़िये समाज की मुखधारा में लोटिए ताकि आतंकवाद अपने आप दूरी बना लेगा और दोस्तो बेटी बचाईए बेटी करके बिहार के कुछ फ्रेंड्स दोस्त हमें कॉमेंट किये थे तो दोस्त सर हमारा मानना है कि अगर मेरी एक बेटी है आपकी दो बच्चियां है तो बच्चियों को इसकदर हम लोग पढ़ा लिखा दें और जॉब मिल जाता है तो बहुत ही बड़ी बात है तो दोस्तों बाहर करके दिखलाएंगे आखरी तक बने रहें तो बेटी बचाईए बेटी पढ़ाईए सेव ट्री सेव लाइट इसलिए दोस्तों बेटियों को खास करके 18 और 19 में मेरेज नहीं देना है अगर आप बढ़हां से पढ़ाते हैं तो 25 और 26 तक में उन लोग को बढ़हां स जब बेटी का बाप खुद दहेज लेगा आने वाला है उल्टा होगा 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 ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों बेटी का बाप क्या करेगा दहेज लेगा कि मेरी बच्ची तो IPS अबसर है आपके बेटा करता है मेरेज तो आप हमें दहेज दिजिए लेकिन हमें और यह हीमोटॉक्सिन पोजन को छोड़ता है तो हिमोटॉक्सिन क्या करता है इसके बारे में आपको बताना है आप को दक्ला रहे हैं दोस्तो लाइब देख रहे हैं रसल्स भाई पर हमारे साथ सलमान जी जुड़े हुए एक हमारे भतीजा है सलमान जी और हमारे साथ डॉक्टर ससांग पाठक फ्रॉम ब्यसके कॉलेज माइथन महिला कॉलेज जामताडा से जुड़े हुए जो बोटनी जलोजी के बहुत ही बढ़िया प्रोफेसर है और हमारे एक भतीजे हैं वह भी जुड़े हुए है तो सर यह है रसल्स भाई पर यह आप ऐसे देखाईए तभी देख पाएंगे पब्लिक यह इसका हीमो टॉक्सिक जहर होता है यह पूरे ब्लड को डिस्ट्राइ कर देता है जैसे ही काटेगा पूरे ब्लड को यह डिस्ट्राइ कर देगा और जितना भी बोडी में छेद है नाक से कांसे मूँसे बलीडिंग होना चालू हो जाएगा और पैसेंट को मरने में छे से साथ दिन लगता है जी जी साथ से दस दिन लगता है और गंग्रेन हो जाएगा ऐसा कि उसका नेक्रोसिस हो जाएगा टीशू गलने लगेगा जहां पर काटेगा वहां से उपर और सर थोड़ा आप बताईए इसके बारे में जो मेरा अनुभाव है चुकि लोग हमारे पास आते रहते हैं स्नेक बाइट का अकसर लोग आते हैं तो हम उसे सीधे सरकारी हंस्पताल ले जाते हैं सर तो हमने देखा है कि रसल वाइपर के काटने से बलड का जो टीशू होता वो डैमेज हो जाता है चूबीस घंटा के अंदर सूजन होने लगता है और फिर फूलन लगता है और मांस गैंगरिंग होने लगता है यानि मांस सडने गलने लगता है तो दोस्तों आपको स्नेक बाइट हो जाए भगवान ना करे कभी ऐसा हो लेकिन आप होस्पीटल जाए डॉक्री सलाह लिजिए मेडिसियन का सारह लिजिए ताकि इनसान को बचाये जा सकता ह कभी जाड़ फुक में न रही है भूल से भी जागुनी के चक्कर में न आ जाएगा तो इसे सर हम रखते हैं फिर दुसरा हम दिख लाएंगा वर्ड में सबसे बड़ा विजदंत अगर किसी सांप का है तो वो रसल्स भाईपर का है रसल्स भाईपर का है और हम सर क्रैट के बारे में हम बताना चाह रहे हैं क्रैट कल सर हमारे मोबाईल पर फून आया कि देवघर से हम बोल रहे हैं देवो का नगरी देवघर पूरे भारत में देवघर का नाम सबसे अलग है किसी कहें कि वहां बासुकी नाथ है लोग आस्था से जुड़ जाते हैं और सावन के महिने में देवघर जाना ज्यादा पसंद करते हैं चुकि वहां भोलेनाथ जी का मंदिर है मंदिर में पुजा अर्चना करते हैं तो देवों का नगरी देवघर तो वहां से फोन आया कि एक आदमी को सांप काट लिया और हम लोग मंदिर में ले गए थे तीन चार घंटा के बाद पुजारी बोला इसे आप हस्पीटल ले जाएए तो सर आप कुछ कीजिए तो हमने उनसे पूछा कि क्या ऐसा हो गया था कि आप मंदिर ले गए थे बुरा लोग बोले कि मंदिर में ले जाने से ये बच जाएगा तो हमने उनको सजेशन दिया इस साप काट ले न मंदिर जाना है न महजिद जाना है अगर जाना है साप से स्पेशल सरकारी सदर हस्पताल जाना है चुकि इंडिया गवर्मेंट अपने खुद एंटी भेनम सीरम बनाती है चुकि अब बता रहे थे कि आज के दौर में मल्टी एंटी भेनम सीरम आ गया है उप कब कोई इंसान को काट ले हूँ अगर जहरिला है तो सबसे पहले सलाइन चड़ाया जाता है और सलाइन के साथ्षाण में पुष्य किया जाता है अगर जहर का मात्रा जादा छोड़ दिया गया है तो एक इंसान को बचाने में 30-40 एंटी वेनम सिरम लगता है तो हम सर इसको बताना दिखलाना चाहरा है और थोड़ा आप इसके काटने से क्या होता वो रिजन बताईएगा यह सर क्रैट सांफ है सर इसे साखर सांफ भी हम लोग बोलते हैं बिहार में लोग इसे साखर सांफ के नाम से जानते हैं बंगाल में चिते सांफ है हाँ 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 पकड़िये से बहुत ही प्यारा सांफ है और यह जिसे हम क्रैट के नाम से जानते हैं पकड़िये से कॉमन इंडियन क्रैट पकड़ coincay पूरा जामुन की कलर होगा साइज में भी बड़ा होगा और वाइट धारी होगा यह highly vitamin A Conversed कॉमन क्रैट इसका जहर क्या होता है सर। इसका जहर भी निरो टॉक्सिक होता कोबरा के जहर की तरह लेकिन कोबरा से यह धीरे काम करता है यह अगर किसी को काट ले तो तीन से चार घंटा पांच घंटा तक मैक्सिमम यह समय देता है इस बीच में हमको पेशन्ट को ले जाना है तब यह बच पाएगा और जहां यह काटेगा वहां काटने का निशान जस् एक हटकर नहीं शु करता है इस तरह से इसका वहनन काम खरता है तो दोस्तो को आप लाइब देख रहें साप पर्यावरन को भचे रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सलमान जी कोई कुस्च्चन है आपका कोई क्च्चन नहीं तो चलिए आप साफ को मारे नहीं बचाने का परियास करें इस बारिस के मौसम में साप कोई जहरीला जीव जनतु घर में ना आ जाए इसलिए नियमित फिनाइल कारबोली के ऐसी ब्लीचिन पाउडर का छिड़काव करें जिससे साप आपका घरों में परवेश करना बंद कर देगा तो दोस्तो हमारे वीडियो को जहां से जादा से जादा लाइक सब्सक्राइब और घंटी दबा दे ताकि साप से जुड़ा हुआ तमाम जानकारियां आपका मुबाइल तक पहुंचता रहे